बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। ये व्लॉग दिन में इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ because मुझे नहीं पता कि शाम तक Internet की सर्विसेज Pakistan में मुकम्मल बहाल रहेंगी या नहीं रहेंगी, क्योंकि आज शाम फिर PTI online jalsa करने जा रही है और उसके पेश नज़र आपको पता है Internet की सर्विसेज स्लो डाउन भी हो सकती हैं, बंद भी हो सकती हैं। तो फिर ये लेटेस्ट अपडेट जो आज सुबह से लेके अब तक हुई है Imran Khan के केसेस के हवाले से, PTI के जलसों के हवाले से, इंतखाबी मुहिम के हवाले से, ये फिर पहुँचाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए मैंने सोचा कि दिन के वक्त या अभी ये व्लॉग रिकॉर्ड कर लूँ। और बाय the way Internet बंद होगा या नहीं होगा, इसके लिए जो मेरे Internet सर्विस प्रोवाइडर हैं उनकी तरफ से तो मुझे एक मैसेज मिला, बल्कि दो पैगामात मिले हैं, कुछ ही देर में आपके सामने रखूँगा, इसलिए आ, मुझे लग रहा था कि टाइम से रिकॉर्ड कर लेना चाहिए। PTI की जो इंतखाबी मुहिम है जिस तरह से अभी चल रही है, मेरा नहीं ख्याल कि वो किसी ने सोची भी होगी कि बल्ला छिन जाने के बाद भी इस मोमेंटम से ये कैंपेन चलेगी। Because मैं दावे से कहता हूँ कि अगर कोई और सियासी पार्टी होती जिससे पार्टी का सिंबल वापस ले लिया जाता तो वो जमात भी और उसके कारकुनान भी शायद उधर ही बैठ जाते कि अब तो नामुमकिन सी चीज़ लगती है ना कि एक एक हल्के का निशान आगे तक पहुंचाना। लेकिन PTI के कारकुनान ने शायद आखिरी बॉल तक जाने का फ़ैसला किया है और सोशल मीडिया की ताकत को इस्तेमाल में जिस तरह से लाया जा रहा है और जो अंदाज़ अपनाए जा रहे हैं और जैसी मुहिम चल रही है, ये तकरीबन तकरीबन नाकाबिल यकीन है। मतलब इस तरह से चलाना, पहले लोगों को ये होता था ना कि Imran Khan है, वो आएंगे जलसा करेंगे और बात ख़त्म, मतलब सारा रिलाई Imran Khan पे करते थे कि बस वो है ना, वो डील कर लेंगे। अमूमन ये होता था और हम भी देखते थे कि बहुत सारे ऐसे लोग जिनको आगे आके कुछ खुद करना चाहिए था, वो रिलाई करते थे सारा का सारा Imran Khan पे कि बस वो देख लेंगे, उनका एक जलसा होगा तो पूरी कैंपेन हो जाएगी। अब सबको पता है कि भाई अपनी अपनी दौड़ है, Imran Khan साहब तो जेल में बैठे हैं, बल्कि वो रिलाई कर रहे हैं हम पर, तो सभी जान मार रहे हैं अपने अपने तौर पे। बैंगन के निशान से लेके ढोल के निशान वाले भी जिस तरह से कैंपेन चला रहे हैं वो इतना आसान काम नहीं था, बट स्टिल हो रहा है। तो एक तरफ अगर आप देखें ना कि तमाम सरकारी वसाइल के साथ एक सियासी जमात जलसा करती है, वहाँ पे भी लोग आते हैं। ज़ाहिर बात है जब सरकारी वसाइल इस्तेमाल होंगे और ज़ाहिर बात है उनका भी वोट बैंक है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं है, उनका एक पूरा जलसा एक तरफ और फिर दूसरी पार्टी जिसके ऊपर पाबंदियां हैं वो एक छोटा सा कहीं पे कन्वेंशन भी करती है। तो इन दोनों में जो एंथुजियाज़म है या जो लोगों का जोश और जज्बा है वो बिल्कुल ही डिफरेंट होता है। और इसके लिए ये छोटी सी क्लिपिंग अगर आप देखें तो ये मनाजर खैबर पख्तूनख्वा के हैं वैसे, मतलब ये छतों के ऊपर चढ़े हुए लोग, और सिर्फ इस एक विजुअल में आपको अंदाज़ा होगा कि एक जमात जिसका सरबरा जेल में है, एक जमात जिसका सिंबल नहीं है मैदान में, एक जमात जो अमली तौर पर इस इलेक्शन से एक तरह से आउट की जा चुकी है, स्टिल स्टिल वो किस तरह से उसके वोटर्स तैयार हैं मुकाबले के लिए, ये एक झलक उसके लिए काफ़ी है। और मैं कल देख रहा था कि एक उम्मीदवार जो है खैबर पख्तूनख्वा के, ग़ालिबन वो झगड़ा साहब है, वो निकले कहीं बाहर वोट मांगने के लिए। तो एक वोटर ने कहा कि अगर Imran Khan नवाज़ शरीफ को भी टिकट दे देता तो हम उसे भी वोट दे देंगे, आप कैंपेन को छोड़ें, वोट आप ही का है। तो इस इससे भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। और खैबर पख्तूनख्वा में तो ये सिलसिला जारी था, अब पंजाब की तरफ भी रुख हो रहा है। Imran Khan साहब ने जेल से कहा था कि पंजाब को उठना चाहिए या पंजाब खुद उठेगा, तो अब कहीं ना कहीं उसकी झलक भी नज़र आ रही है। साहबज़ादा हामिद रज़ा, फिर शब्बीर कुरैशी, फिर विहाड़ी से आयशा नज़ीर जट और कुछ अलग अलग लोग जो हैं वो बड़े बड़े कन्वेंशंस करने लग गए हैं पंजाब में। और ये अलग बात है बहरहाल कि इसके बाद एक पैनिक बटन क्रिएट हुआ और एफ I Rs दर्ज होना शुरू हो गई, लेकिन ये रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं नज़र आ रही है। अब इलेक्शन में दिन ही कितने बाकी रह गए, तो लोग जो है वो पंजाब में भी अपने तौर पे, पंजाब का बेसिकली जो वोटर है ना, मुझे ऐसा लगता है कि वो बस इलेक्शन डे का इंतज़ार कर रहा है कि जो भी करना है वो इलेक्शन डे पे करना है, क्योंकि पंजाब में रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, लोगों को, वोटर्स को, वर्कर्स को बहुत ज़्यादा है। खैबर पख्तूनख्वा में फिर थोड़ी कम है, है तो सही वहाँ पर भी, लेकिन पंजाब की निस्बत कम है। और पख्तूनख्वा ने जिस तरह से वो बैरियर्स को क्रॉस किया है जो उनको रोकने के लिए लगाए गए थे, उससे लग रहा है कि वो दे आर अनस्टॉपेबल. तो इसलिए पंजाब का और पख्तूनख्वा का थोड़ा सा कंपैरिजन मुश्किल होगा, बट पंजाब से भी लोग अब उठना शुरू हो गए। और यही सिलसिला सिंध के भी बाज़ इलाकों में, अंदरून सिंध में अभी शेर अफजल मरवत गए वहाँ पर देखा, और शाह महमूद कुरैशी की जो कैंपेन जो वहाँ पर लोग चला रहे हैं वो भी अनबिलीवेबल है। खैर, आज PTI इस मुहिम को ऑनलाइन करने जा रही है, इंतखाबी मुहिम को, क्योंकि ग्राउंड के ऊपर तो मुश्किलात हैं, इसलिए आज उनका जो online jalsa है वो होने जा रहा है। और इसकी जो ब्रॉडकास्ट है उसको रोकना इसलिए भी मुश्किल है कि ये इनिशिएट ही बाहर से होता है, यानी शुरू इसकी ब्रॉडकास्टिंग जो है वो बाहर से होती है। तो Internet सर्विस प्रोवाइडर जो Pakistan में है वो तो बाहर की सर्विसेज को नहीं रोक सकते, और Pakistan में मुकम्मल तौर पर सर्विस बंद करना वो भी मुश्किल काम है। स्पीड कम की जा सकती है, बैंडविड्थ कम की जा सकती है, जो हालिया एक्सपीरियंस हुआ, लेकिन मुकम्मल Internet की बंदिश नहीं हो सकती। तो फिर भी आ, कम स्पीड के साथ ही सही, वीपीएन लगा के सही, लोग देखते फिर भी हैं। और इस कोशिश के दौरान ये जब Internet बंद होता है तो जिन लोगों को नहीं भी पता होता उनको भी पता चल जाता है कि आज PTI का कुछ कुछ ना कुछ होगा जो Internet बंद हो रहा है। तो मुझे Internet सर्विस प्रोवाइडर की तरफ से जो मैसेज आया वो मैं आपके सामने एज इट इज़ रख देता हूँ। उन्होंने कहा कि you might be experiencing an internet issue due to degradation in our network, our teams are ready working for earliest resolution, inconvenience is regretted. और उसके बाद फिर एक और मैसेज भी आया, बाय द वे, चूँकि शफाफियत का तकाजा है कि सिचुएशन आपके सामने एज इट इज़ रख दी जाए, तो दूसरा मैसेज ये आया है कि उनकी जो तकनीकी ख़राबी थी वो अब दूर हो चुकी है, और उन्होंने कहा है कि प्लीज़ वेरीफाई योर सर्विसेज, हमने जो मामला था वो रिजॉल्व कर दिया है। तो हो सकता है कि इस तकनीकी ख़राबी का शाम को होने वाली मुमकिन ख़राबी से कोई ताल्लुक़ ना हो, लेकिन स्टिल ये नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये पहलू के ये पिछले कुछ दिनों से होता है तो आज भी हो सकता है। इम्कानात हैं, अल्लाह करे ना हो और कुछ सेंस प्रिवेल करे कि इसकी एक वजह से कितना ज़्यादा नुकसान और हो जाता है। खैर, अब इंतखाबात में मैंने जैसे बताया कि कम ही दिन है, तकरीबन अट्ठारह दिन ही बाकी रह गए हैं। कल कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास भी हुआ और उसमें इंतखाबात मुलतवी करने का मामला ज़ेर गौर नहीं आया। That means कि इलेक्शंस हो रहे हैं और इलेक्शन PTI के लिए इसलिए भी ज़रूरी हैं कि उनकी सिस्टम में वापसी हो सके, और अगर उनकी सिस्टम में वापसी होती है तो उस सूरत में जो सबसे बड़ा बेनिफिट Imran Khan को होगा वो ये होगा कि वो बार्गेनिंग पोजीशन में आ सकेंगे। लाइक खैबर पख्तूनख्वा में नब्बे फ़ीसद तक PTI है, मतलब आप चले जाएं सर्वे करने की ज़रूरत ही नहीं है, वहाँ पे आपको ये चीज़ नज़र आ जाती है कि नब्बे फ़ीसद वहाँ पर PTI ही है। तो अगर खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट बनाती है PTI और मरकज़ में अच्छी खासी सीटें ले लेती है, आज़ाद उम्मीदवार बेशक हैं, उनके आखिर टाइम पे बड़ी मंडी भी लगनी है, लेकिन स्टिल अगर PTI एक अच्छी ताकत के साथ ऐवान में आ जाती है तो इनके पास बार्गेनिंग पोजीशन होगी जो शहबाज शरीफ साहब ने अपने दौर में यूज़ की थी जब Imran Khan साहब प्राइम मिनिस्टर थे और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में थे, तो वो क्यों हर जगह पे इशू क्रिएट कर लेते थे या क्यों वो अपनी बात कहीं कहीं ना कहीं मनवाने बैठ जाते थे? इसलिए कि उनके पास अवाम में एक ताकत थी, वो किसी ना किसी स्टेज पे जाके बार्गेनिंग कर लेते थे। और मैंने ये खुद चीज़ें देखी है, ऑब्जर्व किया, इनको रिपोर्ट करते देखा कि जब उनका कोई मुतालबा होता था कि नहीं ये करेंगे तो हम वोटिंग करेंगे, ये नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे, तो वो चीज़ें बराह रास्त Imran Khan तक कन्वे होती थी और उनको बताया जाता था कि जनाब उनका ये मुतालबा है। तो ये अलग बात है कि खान साहब <laughs> उसके ऊपर वो कहते थे कि छोड़ दे, लेकिन स्टिल कहीं ना कहीं बार्गेनिंग पोजीशन में आ जाते हैं। तो जब सिस्टम इन प्लेस हो जाएगा वापस और ट्रैक के ऊपर चीज़ें आने लग जाएंगी, तो ये जो इस वक्त की अफरा तफरी है जिससे PTI इस वक्त गुजर रही है, उस उसमें या उन हालात में थोड़ी सी कमी आ जाएगी। आज की एक और ख़बर यह है कि Imran Khan के ख़िलाफ़ केसेस की समाअत करने वाले जो नैब अदालत के जज थे मोहम्मद बशीर साहब, उनकी तबीयत नासाज हुई है और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जज मोहम्मद बशीर साहब ने अपनी रिटायरमेंट तक बीमारी की छुट्टियों के लिए ख़त लिख दिया है। वो 14 मार्च 2024 को रिटायर हो रहे हैं और उन्होंने 24 जनवरी से लेकर 14 मार्च तक, यानी 24 जनवरी तक Imran Khan साहब का जो नैब का मामला है वो पेंडिंग है, तो 24 जनवरी से लेके उन्होंने अपनी रिटायरमेंट तक छुट्टियों की दरख्वास्त दे दी है। उनको दो बार ऑलरेडी एक्सटेंशन मिल चुकी है उनकी रिटायरमेंट से मुद्दत से लेके आगे, if I am not wrong, दो बार उनको एक्सटेंशन मिल चुकी है पहले ही, और अब वो शायद तीसरी बार लेने के मूड में नहीं है या पता नहीं क्या मामला है, लेकिन उन्होंने कहा कि जब तक मेरी रिटायरमेंट है मुझे छुट्टियां दी जाए। तो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वज़ारत कानून व इंसाफ को बाकायदा ख़त लिख दिया है। तो that means कि अगर वो छुट्टियों पर चले जाते हैं तो नैब केस लटकने का इम्कान है।
दूसरी खबर यह है कि बानी PTI Imran Khan साहब की नैब केस में जो जेल ट्रायल इस वक्त जारी था उसके ख़िलाफ़ उन्होंने कुछ दरखास्तें दी थी और उसके ऊपर आज नया बेंच जो है वो तश्कील दे दिया गया है। पहले तो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब इस केस को सुन रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने छुट्टियों पर जाना था तो उन्होंने कहा था कि अगले वर्किंग डे पे नया बेंच जो है वो बना दिया जाए। तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच जो है वो पीर के रोज़ से यानी बाईस जनवरी से इस नैब केस के जेल ट्रायल के हवाले से जो Imran Khan की दरख्वास्त है उसको सुनने जा रहा है। तो देखते हैं कि अब चीफ जस्टिस साहब क्या डिसीजन करते हैं, क्योंकि एक दिन पहले ही चीफ जस्टिस ने इद्दत के केस में स्टे जो है वो दे दिया है। फिर जुमेरात को जब इस केस की समाअत हुई थी तो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने नैब को नोटिस भी जारी कर दिए थे जेल ट्रायल के हवाले से। तो अब जो है आगे मामला बढ़ेगा वहाँ से, अब नैब अपनी रिपोर्ट देगा तो देखते हैं। और आखिर में आज की जो सबसे अहम और एक बड़ी खबर है वो जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब के हवाले से है, जिन्होंने कोर्ट रिपोर्टर्स वर्कशॉप से आज खिताब किया है और उसमें उनके जो रिमार्क्स हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत डिस्कस हो रहे हैं और मौजूदा हालात में इंतहाई मानी खेज़ भी करार दिया जा रहा है। वो कहते हैं कि किसी जज को ये कोशिश भी नहीं करनी चाहिए कि वो किसी को आज़ादी इजहार राय या किसी भी कोर्ट रिपोर्टर को उसकी राय से रोके। पचहत्तर बरस से सच छुपाते छुपाते ये वक्त आ गया है। फिर वो मज़ीद कहते हैं कि एक तनकीद ये भी होती है कि जिसे मैं नहीं पसंद करता उसे रिलीफ क्यों दूँ, तो जजेस को इंडिपेंडेंट होना चाहिए। ये उनके रिमार्क्स हैं, उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, किसी की तरफ इशारा नहीं किया, बट उनके रिमार्क्स मौजूदा हालात के तनाजुर में बहुत ही अहम है। फर्दर आपको अपडेट करूँगा, अभी तक के लिए इतने। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।